एंड जजेस अब बारी है ये जानने की कि कौन है हमारे इस हफ्ते के बॉटम थ्री।
तो भैया India best dancer season 4 में आज का एक और शानदार एपिसोड टेलीकास्ट हो चुका है, जिसमें कंपटीशन का लेवल बहुत ज़्यादा हाई था और इसीलिए नेपो स्टीव और नेक्स्टन ने एक दूसरे को कड़ी टक्कर दिया है, क्योंकि सभी कंटेस्टेंट को पता था कि आज अच्छा परफॉर्मेंस दे करके जजेस से फुल स्कोर लेना ही होगा, वरना आज शो से एलिमिनेट हो जाएंगे। तो इसीलिए भैया आज सभी कंटेस्टेंट से कमाल का परफॉर्मेंस देखने को मिला। तो वहीं जब सभी कंटेस्टेंट का परफॉर्मेंस खत्म हुआ तो शो में Double Elimination का अनाउंस किया गया। तो चलिए भैया जल्दी से जानते हैं कि आखिर आज कम स्कोर पाने की वजह से कौन-कौन India best dancer season 4 से बाहर हुआ है और साथ ही कौन-कौन बॉटम में था। लेकिन उससे पहले आप सब इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि India's best dancer season 4 की ऐसी ही अपडेट आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो देखो दोस्तों, India's best dancer season 4 में आज उर्फी जावेद आई हुई थी और उन्होंने सभी कंटेस्टेंट को एक-एक चैलेंज भी दिया था। लेकिन दोस्तों उनके चैलेंज के बाद जब एलिमिनेशन अनाउंस होने की बारी आई तो एक बार के लिए सभी कंटेस्टेंट का दिल जोरों से धड़कने लगा और सभी हैरान थे कि कहीं मैं ही ना आज शो से बाहर हो जाऊं। पर दोस्तों आज सबसे पहले जजेस ने बॉटम कंटेस्टेंट का नाम अनाउंस किया, जिसमें आज बॉटम में अमोस, चित्राक्षी और नेक्स्टन को रखा गया और फिर उसके बाद इनमें से उर्फी के द्वारा जजेस को बीटो पावर मिलने की वजह से जजेस ने नेक्स्टन को सेव कर दिया और फिर बचे बॉटम 2 कंटेस्टेंट अमोस और चित्राक्षी के बीच एलिमिनेशन डांस बैटल हुआ। पर दोस्तों जब ये बैटल खत्म हुआ तो जजेस ने इस बैटल को अब तक का सबसे खराब बैटल बताया, यानी कि जजेस इस बैटल से बिल्कुल भी खुश नहीं थे और इसीलिए उन्होंने दोनों ही कंटेस्टेंट को एलिमिनेट कर दिया। जी हां दोस्तों, India's best dancer season 4 से आज अमोस और चित्राक्षी को एलिमिनेट कर दिया गया है, जो कि ये बहुत ही शॉकिंग एलिमिनेशन है। वैसे आप सबकी क्या राय है इस एलिमिनेशन पर, comment करके आप हमें जरूर बताना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।